किसानों को अपनी वस्तू का भावते करने का अधिकार देना ही पड़ेगा क्योंकि सबक में बैठा हुआ जो जूता बनाने वाला करमचारी है न कारीगर वो अपने जूते का भावते कर लेता है तो 77 करोड किसानों को भावते करने का अधिकार क्यों ही होना जी और किसान को मालूम है कितनी महनत लगती है कितना हिम्मत लगती है खेती करने में शेहर वाले को क्या मालूम है तो भाव तै करने का अधिकार तो किसान को मिलना ही चाहिए और अगर वे भाव जादा लगता है सरकार को कि नहीं नहीं किसान का गया हूँ मैं तो कहता हूँ 50 रुपई किलो के हूँ बिखना चाहिए 55 रुपई किलो का पास बिखनी चाहिए 45 रुपई किलो धान बिखना चाहिए तो सरकार को लगता यह भाव जादा है तो सरकार ऐसा करे किसानों को भाव देकर वो सस्ती चीज़ है दूसरों को बेचे सरकार के पास टेक्स के बहुतेरे पैसे हमने दे रखे किसान से खरीदे 50 रुपाई किलो के हूँ और गरीब आदमी को बेचना है 15 रुपाई किलो तो 35 रुपाई किलो की सबसे भी दे दे सरकार टेक्स का हमने वो तेरा पैसा दे रखा 20 लाग करोर का उसमेंसे दे सरका तो आप बोलेंगे वो पैसे नहीं निकले तो मैंने उसका हिसाब निकाल रखा वो पैसे निकल आएंगे कैसे निकल आएंगे राश्वपती से लेकर और आखरी करमचारी जो है ना चतुर्द क्लास का, सबकी तनखाएं कम कर दो, सबसे भी के पैसे उसमें से निकल आई है, राष्ट्रपती को साल में 27 करोड रुपई खर्च करने को मिलता, क्यों मिलना चाहिए, राष्ट्रपती है, कोई भगवान तो नहीं है न, एक साल में 27 करोड खर्च करे रा रहे हैं, राष्ट्रपती तो हमारे वोटों से चुना जाता है, मालिक तो हम है, नौकर तो वो है, और नौकर को हर दिन साड़े 7 लाख रुपई मिलते हैं खर्च करने को, और जो मालिक है देश का उसको 20 रुपई नहीं मिलते हैं रोज कर्च करने को, ऐसा त्याचार तो नहीं चलने देंगे इस देश को, हमारी को योगिना है कि राष्ट्रपती हो, प्रधान मंत्री हो, मुख्य मंत्री हो, राज्यपाल हो, इन सब लोगों को देश की सेवा फोकट में करनी होगी, तब तो राजनीत में आए, नहीं तो अपने घरदों को, यह तंखा लेके T.A D.A. HR.E. लेके भारत माता की सेवा होती है, क्या? यह सब लेता आते हैं, हमारे सामने कहते हैं, हमको देश की सेवा का एक मुखादो, ऐसी कहते हैं, देश की सेवा करनी है, एक मुखादो, भारत माता की सेवा करनी है, एक मुखादो, अपनी मैया की सेवा करने के लिए कोई तन्खा मांगता है आप अपने घर में अपनी मां की सेवा करते हैं मान लो पैर दवाते हैं अपनी मां के तो अपनी अम्मा से करते हैं आप टीये दे दे मेरा दीये दे दे सेलरी दे दे मुझकर और हर साल बढ़ा के दे क्योंकि मैं पाउं में दबा रहा हूं कि अपनी मां की सेवा करने में कोई तंखा मांगे उस से जादा फालतू फिजूल कोई आदमी नहीं है और यह भारत मता की सेवा कर रहे हैं और पैसे मांगते हैं T.A.D.A.H.R.E. इन बेइमान नेताओं से पूछो कि भगत सिंग उदम सिंग चंदर शेकर ने कौन सा T.A.D.A. लिया था देश की आजादी लाने के लिए कितनी तंखा मांगी थी उन्होंने उन्होंने तो अपनी जवानी लगा दी इस देश के लिए अगर वो अपनी जवानी लगा सकते हैं देश के लिए तो आजादी के बाद के नेताओं को सेवा करने के लिए तंखा क्यों चाहिए T.A.D.A. क्यों चाहिए मैंने एक दिन हिसाब निकाला राष्ट पती से और नीचे करमचारी की सारी तंखाएं खतम कर दो सततर हजार करोड रुपए बचेगा उतने पैसे मैं किसान का गेहूं पचास रुपए किलो भिग जाएगा अराम से एक दिन एक नेताओ कहने लगा राजी भई आप तो बड़े खतरना का आदमी हो सबकी तनका T.A.D.A. खतम करोगे तो मैंने का हां कर नहीं है क्योंकि राजनीत कोई धंदा थोड़ी है व्यवसाय थोड़ी है यह तो सेवा का आपके गाओं में कोई मंदिर है मंदिर की सेवा करो तो पैसे लेते हो क्या क्यों लेंगे पैसे भई देश की सेवा कर नहीं है माता की सेवा कर तो कहते हैं जी हम की बोजन पानी की व्यवस्ता हम करेंगे तुम संसत में जाओ आगे देश की वा करोगे तो टुमारे वोजन पानी की व्यवस्ता हम करेंगे क случа olduğ मैंवे का संसत के पीछे बहुत बढ़ा गुर्द वारा चलता है, मालू है ने आपको, बिल्कुल संसत के पीछे गुर्दवारा है, और 24 घंटे लंगर है वहाँ, और बढ़िया लंगर है, मैंने खाया है कई बार, रोटी मिलती है, बहुत अच्छी, डाल मिलती है, सब्जी मिलती है, बहुत स्वादिस्ट है, और कभी-कभी दही भ हमेशा ही मिलता है वहाँ, तो लंगर में खिलाएंगे सबको, पांचसो तेताली सांसत लोग सभा के, दोसो पचास राजी सभा के, साड़े आत्सो लोग के लिगर चलेगा, दिकत क्या, तो सब विधान सभाओं के आसपा से एक गुर्दवारा खुल जाएगा, सब विधान सभाओं के नस्दीक लगतर चलेगा, क्या मुश्किल है, सरदार अभी इतने गरीब नहीं हो गए इस देश में, जो गाओं गाओं गुर्दवारा खुल सकते हैं, वो विधान सभाओं के नस्दीक भी गुर्दवारा खुल जाएगा, वहाँ भी मिलेगा, सब को बोजन पा के देदेंगे सब को, कपड़े भी मिल जाएगे, और बाकी तो सब मुफत में मिलता ही है, आपको मालूम है, रेल यात्रा फ्री है सब नेताओं की, हवाई जादी यात्रा फ्री है सब नेताओं की, घर फोकट में मिलता है सब को, बिजली फोकट में मिलती है, पानी फोकट में मिलता है टेलीफोन फोकट में मिलता है ये तो सब फोकट में मिल ही हुआ है खाना और कपड़ा ये दिलवा देंगे उनको पिर तंका किसके लिए चाहिए और जिनको तन खा चाहिए, वो अपने घर में बेटें, अपना धंदा करें, बिजनिस करें, पैसे कमाएं, ये राजनीत पैसे कमाने के लिए थोड़ी है, इस राजनीत को देश के लोगों ने खून से सीचा है बाई साब, भगत सिंग का खून लगा है, उदम सिंग का खून लगा है, लाला लाजबतराय ने खून दिया है, 7,32,780 राजनीत को सीचने के लिए, कोई धंदे के लिए नहीं है, बिजनिस के लिए नहीं है, राजनीत ऐसी बनाएंगे, और संसत और विधान सवाव में ऐसे ही लोगों को चुनकर लेके जाएंगे, जिनको तनखा नहीं लेनी है पीए डीए नहीं लेना है एचारे नहीं लेना जो भी पैसा है वो किसानों के लिए है गरीबों के लिए है अनाथों के लिए है उनके लिए पैसा देश बनाना है ऐसे कान